गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए जो इन्फोर्समेंट एसआई का जो नया बुक आया है एडिटोरिया पब्लिकेशन का, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर वन। बहुत सारे लोगों का कहना यह था कि इन्फोर्समेंट एसआई का जो नया बुक आया उसका प्रैक्टिस सेट लेकर आया जाए, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। ये जो Bihar daroga का प्री एग्जाम जो न्यू वैकेंसी अभी रिलीज की गई है Bpssc के द्वारा, तो उसमें काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि एनफोर्समेंट एसआई और Bihar daroga pre एग्जाम का सिलेबस सेम है और ये दोनों एग्जाम के लिए काफ़ी लाभदायक है। तो अब जो आप लोगों का प्रैक्टिस सेट करवाया जाएगा वो अल्टरनेट बेस पे करवाया जाएगा। एक दिन इस एडिटोरिया के बुक से, मतलब ये एनफोर्समेंट एसआई वाले बुक से, इसमें टोटल पंद्रह प्रैक्टिस सेट हैं, एक एक अल्टरनेट पे इस बुक से एक एक सेट करवा दिया जाएगा। और साथ ही साथ जो एडिटोरिया का मेन्स का बुक चल रहा है जिसमें हम लोग नाइन प्रैक्टिस सेट तक देख चुके हैं, उसका टेंथ प्रैक्टिस सेट कल मैं लेकर आ जाऊँगा, तो वो कल बुक खत्म हो जाएगा। उसके बाद फिर एडिटोरिया का जो बिहार एसआई मेंस का जो वॉल्यूम टू आने वाला है वो ऑलमोस्ट तीस तारीख के आसपास में आएगा। तो उससे पहले या तो फिर हम लोग केबीसी नानो पब्लिकेशन का या फिर रहमान सर के पब्लिक रहमान सर का जो बिहार एसआई मेंस का जो प्रैक्टिस सेट है वो मैं आप लोगों को लेकर आऊँगा। अगर आप ये शेड्यूल्स में कुछ चेंजिंग चाहते हैं तो आप मेरे से कमेंट करके बता सकते हैं कि हाँ ऐसा नहीं, ऐसा करना ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो आप लोग अपने सजेशंस इस रिगार्डिंग आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं आप अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को महारानी एलिजाबेथ के द्वारा भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर प्रदान किया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भी सोलह सौ ईस्वी में हुई थी, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी का जो भारत आगमन था वो सोलह सौ आठ ईस्वी में हुआ था। ठीक है, प्रारंभ में ईस्ट इंडिया कंपनी के दो सौ सत्रह साझेदार थे और पहला उसका जो गवर्नर था वो था टॉमस स्मिथ। साथ ही साथ कुछ और कंपनियों की स्थापना वर्ष आपको याद रखने होंगे जो फ्रीक्वेंटली एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी चौदह सौ अंठानवे में, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी सोलह सौ दो में, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी सोलह सौ सोलह में और फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी सोलह सौ चौंसठ में। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। वो कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ से ही उग्र राष्ट्रवादियों का भी वर्ग था, निम्न में से कौन नहीं शामिल है। तो देखिए उग्र राष्ट्रवादियों में नहीं शामिल थे गोविंद रानाडे, जिनका नाम है एमजी रानाडे। एमजी रानाडे जो थे वो उग्र राष्ट्रवादियों के वर्ग से अलग थे। बाद बाकी बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्रपाल, जिसको बाल बिपिन चंद्रपाल, ये तीनों लोग जो थे वो क्या थे, उग्र राष्ट्रवादियों के वर्ग में शामिल थे। लेकिन अगर हम एमजी रानाडे की बात करें तो ये उग्र राष्ट्रवादियों में शामिल नहीं थे। एमजी रानाडे से एक और चीज़ याद रखिएगा कि इन्होंने अठारह सौ सरसठ में पूना सार्वजनिक सभा का स्थापना किया था। ठीक है, और ये जो नरम दल और गरम दल है ये कांग्रेस में विभाजित हुआ था कब? ये विभाजित हुआ था 1907 के सूरत अधिवेशन में, जिसको अध्यक्षता किए थे रास बिहारी घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third. Question number third कह रहा है 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ, उसके कौन से परिमाण, परिणाम बाद में घातक सिद्ध हुए? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कांग्रेस द्वारा मुसलमानों के प्रति संतुष्टिकरण की नीति का आरंभ हुआ। ठीक है, और फिर बाद में असहयोग आंदोलन में जाकर हिंदू मुस्लिम एकता प्रदर्शित हुई थी। अगर हम बात 1916 के लखनऊ अधिवेशन की करते हैं तो 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन हुआ था इसी में मुस्लिम लीग से समझौता हुआ था और इसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजुमदार के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four. Question number four कह रहा है व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह जो था वो लॉर्ड लिनलिथगो के कार्यकाल में हुआ था। लॉर्ड लिनलिथगो का कार्यकाल जो था वो था 1936 से लेकर 1943 तक। और इसी से एक चीज याद रखिएगा, इसी के समय में पहली बार चुनाव कराया गया था जिसमें कांग्रेस ने 11 में से 8 प्रांतों में अपनी सरकार बनाई थी। अगर हम बात लॉर्ड वेवेल की करते हैं तो लॉर्ड वेवेल का जो कार्यकाल था वो था 1944 से लेकर 1947 तक। लॉर्ड वेलिंगटन की बात करते हैं तो इसका कार्यकाल था 1931 से लेकर 1936 तक। और लॉर्ड माउंटबेटन की बात करते हैं तो इसका कार्यकाल था मार्च 1947 से लेकर जून 1948 तक। और यही स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number five. Question number five कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहली और प्रमुख संस्था थी। तो इसमें सबसे पहली और जो प्रमुख संस्था थी वो थी ब्रिटिश, ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात इंडियन एसोसिएशन की करते हैं तो इंडियन एसोसिएशन से याद रखिएगा, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 ईस्वी में हुई थी और इसके संस्थापक थे आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है पूना समझौता किन दो पक्षों के बीच हुआ था? तो पूना समझौता जो था वो दलित वर्ग और हिंदू नेताओं के बीच हुआ था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और हुआ कब था? 24 सितंबर 1932 को पूना समझौता संपन्न हुआ था और इसमें दलित वर्गों के लिए साधारण वर्गों में ही सीटों का आरक्षण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे, उन्होंने किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता था? तो दादा भाई नौरोजी अठारह सौ बानवे में लिबरल पार्टी के टिकट पर ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन के लिए निर्वाचित हुए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Liberal Party. ठीक है, वो अठारह सौ बानवे में निर्वाचित मतलब चुनाव जीते थे और अठारह सौ बानवे से लेकर अठारह सौ चौरानवे तक वो निर्वाचित हुए थे। ठीक है, दादा भाई नौरोजी से याद रखिएगा इनको grand old man of India भी कहा जाता है। और ये 1886 में जो कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उसमें इसने अध्यक्षता किया था इन्होंने, और ये प्रथम कांग्रेस के प्रथम पारसी अध्यक्ष के रूप में जाने जाते हैं। दादा भाई नौरोजी की एक पुस्तक है जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, वो है poverty and un British rule in India. ये दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है।
अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है ब्रिटिश सांसद ने भारत स्वतंत्रता कानून उन्नीस सौ सैंतालीस पारित किया था। तो ब्रिटिश संसद जो था वो भारत स्वतंत्रता उन्नीस सौ सैंतालीस का जो कानून था वो अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, डेट भी याद रखिएगा, कभी कभी बार पूछ लिया जाता है, ये जनरली दोनों डेट याद रखिएगा। चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इटली के द्वारा प्रस्तावित किया गया था और 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को यह ब्रिटिश संसद में पारित कर दिया गया था और फिर बाद में जाकर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की आज़ादी की घोषणा की गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की मांग आधिकारिक तौर पर कब किया था? तो मुस्लिम लीग जो था वो लीग की जो अधिवे लाहौर अधिवेशन हुआ था, मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन, उसी में कब, मार्च उन्नीस सौ चालीस की यह बात है, उसी में मुस्लिम लीग ने लाहौर अधिवेशन में आधिकारिक तौर पर पाकिस्तान की मांग किया था और फिर चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान जो था अलग राष्ट्र बन गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मार्च उन्नीस सौ चालीस। देखिए जी, ये जो प्रस्ताव था, इस प्रस्ताव को प्र, इस प्रस्ताव का जो प्रारूप था वो सिकंदर हयात खान ने बनाया था, याद रखिएगा, और फजूल हक के द्वारा इसको प्रस्तुत किया गया था। अगर हम बात मुस्लिम लीग की करते हैं तो मुस्लिम लीग से याद रखिएगा इसकी स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में ढाका में हुई थी आगा खां और सलीमुल्लाह खां के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है भारत में थियोसॉफिकल मत का किसने प्रारंभ किया था? तो थियोसॉफिकल सोसाइटी की जो स्थापना थी वो किया गया था मैडम बॉल बॉल्ट सकी और कर्नल ऑलकॉट के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और कब किया गया था? अठारह सौ पचहत्तर में किया गया था। अठारह सौ पचहत्तर से और भी कुछ चीजें याद रखिएगा जो एग्जाम में पूछा जाता है। पहला कि अठारह सौ पचहत्तर में इंडियन लीग की स्थापना की गई थी शिशिर कुमार घोष के द्वारा, और अठारह सौ पचहत्तर में आर्य समाज की भी स्थापना की गई थी स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। अगर हम बात यहाँ पे एनी बेसेंट की करते हैं तो एनी बेसेंट से याद रखिएगा इन्होंने सितंबर उन्नीस सौ सोलह में मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की थी। और बाल गंगाधर तिलक से याद रखिएगा इन्होंने मार्च उन्नीस सौ सोलह में पूना में होम रूल लीग की स्थापना किया था। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number eleven. Question number eleven देखिए मैथ्स का क्वेश्चन है। जनरली चार पांच क्वेश्चंस आपको Bihar SI pre में भी और ESI pre में भी मैथ्स से देखने के लिए मिल जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा कह रहा है एक कस्बे की जनसंख्या पहले वर्ष पाँच परसेंट घटी, दूसरे वर्ष आठ परसेंट बढ़ा और तीसरे वर्ष दस परसेंट फिर से घट गया। यदि तीन वर्ष पूर्व वहां की जनसंख्या इतनी थी तो कस्बे की वर्तमान जनसंख्या ज्ञात कीजिए। देखिए तो पहले पाँच परसेंट घटा यानी कि पहले पाँच परसेंट घटा यानी पंचानवे बटा सौ, फिर आठ परसेंट बढ़ा तो एक सौ आठ बटा हंड्रेड और फिर दस परसेंट घटा तो नब्बे बटा सौ। इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा four six one seven double zero यानी ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है किसी कार्यालय में कुल 80 कर्मचारी थे जिनकी औसत आयु 50 वर्ष है। यदि पुरुष कर्मचारी की औसत आयु चौवन वर्ष है और महिला कर्मचारियों की औसत आयु 38 वर्ष है तो महिला कर्मचारियों की संख्या क्या है। इसमें आप एलिगेशन का कॉन्सेप्ट लगा दीजिए, बड़ा आसान से ये क्वेश्चन बन जाएगा। देखिए टोटल आयु दिया हुआ है पचास, पचास और एक का दिया हुआ है चौवन और एक का दिया हुआ है क्या अड़तीस, ठीक है। तो चौवन और अड़तीस ये पचास उसके बीच में लाइज करता है, तो यहाँ से रेशियो आप निकाल दीजिएगा तो रेशियो आ जाएगा बारह रेशियो चार, जिसको आप स्मॉलेस्ट फॉर्म में कीजिएगा तो आ जाएगा तीन रेशियो एक। तो महिलाओं की संख्या क्या हो जाएगी एटी अपॉन में फोर इंटू में वन, यानी ट्वेंटी महिलाएं थी और साठ पुरुष थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Next question है हमारा question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है किस वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में कोई मूलधन स्वयं का पच्चीस बटा सोलह गुना हो जाता है। तो यहाँ कुछ नहीं करना है, इसको आप मूलधन को मान लीजिए सोलह और चक्रवृद्धि ब्याज यानी मिश्रधन को मान लीजिए आप लोग पच्चीस, तो मूलधन सोलह हो जाएगा और पच्चीस हो जाएगा। तो यहाँ से आप आराम से रेट निकाल लीजिएगा, रेट जो निकल के आएगा वो आ जाएगा पच्चीस परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है किसी कार्य को पूरा करने में ए, पूरा करने में ए को बी की तुलना में दस दिन कम समय लगता है। यदि ए तथा बी दोनों मिलकर वह कार्य बारह दिन में पूरा कर सकते हैं तो बी अकेला वह कार्य कितने दिन में कर सकता है। तो एक तो देखिए आप मान लीजिए कि बी को एक्स दिन लगता है तो ए को एक्स माइनस दस दिन लगता है, लेकिन इससे जो आसान कॉन्सेप्ट है वो है कि आप इसको ऐसे क्वेश्चन जब भी आपको मिले तो आप ऑप्शन से बनाइए, ऑप्शन सारे ऑप्शन रख के चेक कर लीजिए। जैसे हम अगर पहले ऑप्शन की रखते हैं तो बी अगर तीस दिन में करता है तो ए उससे दस दिन कम में करता है, तो ए करेगा तीस माइनस दस यानी बीस दिन में करेगा। तो ए प्लस बी अगर मिला के दोनों करेगा तो बारह दिन में करेगा। तो ये हमारा यही ऑप्शन सेटिस्फाइड कर जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number fifteen. Question number fifteen कह रहा है बराबर परिमाप वाले एक वर्ग तथा एक आयत के क्षेत्रफल को क्रमशः एस और आर से व्यक्त किया गया है, तो निम्न में से कौन सा एक सही है। तो आप देखिए इसको मान लीजिएगा कि भुजा इतनी है, क्षेत्रफल इतना है, किसी भी केस में आप अगर इसको रख के सेटिस्फाइड करवाइएगा तो ये आपका जो सही आंसर होगा वो ये हो जाएगा S is greater than R, यानी ऑप्शन नंबर डी। चलिए ये पांच क्वेश्चन था मैथ्स का, ये भी हम लोग देख लिए। अब बढ़ते हैं फिर से जीएस के क्वेश्चंस की तरफ, जो कि हमारा question number sixteen. Question number sixteen कह रहा है हाल ही में सुर्खियों में रहा बोगनविल किस देश से संबंधित है। तो देखिए बोगनविल जो था वो प्रशांत महासागर में स्थित पपुआ न्यू गिनी का हिस्सा था, लेकिन अब ये क्या हुआ, ये पपुआ न्यू गिनी से ये अलग होने का इसका जो प्रस्ताव था ये स्वीकार कर लिया गया है और अब ये जो बोगनविल होगा ये, ये हमारे सामने एक नया देश उभर कर आया है। और इसकी राजधानी कहाँ है, ये बोगनविल की अगर राजधानी की बात करें तो इसकी राजधानी है बुका आइलैंड। कहाँ है? बुका आइलैंड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Papua New Guinea. अगर हम न्यूजीलैंड की बात करते हैं तो इसके कैपिटल याद रखिएगा वेलिंगटन है। पपुआ न्यू गिनी का कैपिटल है पोर्ट मोर्सबाई और इंडोनेशिया का कैपिटल है जाकर्ता, लेकिन अब इसकी कैपिटल चेंज हो चुकी है। और जर्मनी का जो कैपिटल है वो है बर्लिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है सुनहरा रेशा होता है। तो सुनहरा रेशा की होता क्या है? ये जूट या पटसन को कहा जाता है, आप लोग नाम सुने होंगे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जनरली होता क्या है कि जूट से जूट के तने से पत्तियों को अलग कर दिया जाता है और उसको एक मतलब गट्ठर बना के पानी में बहुत दिनों के लिए छोड़ दिया जाता है सड़ने के लिए, और उसके बाद उसके पौधे से रेशे को अलग कर लिया जाता है और यही कहलाता है जूट। जूट से एक चीज़ याद रखिएगा, पूरे विश्व में भारत जो है वो जूट का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। और अगर भारत की बात करते हैं तो भारत में पश्चिम बंगाल जो है वो पूरे भारत में सबसे बड़ा जूट का उत्पादक राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है न्यू कैंसिल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यात बंदरगाह है यह किस देश में स्थित है? तो ये कहाँ है? ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, जो कि हंटर नदी के तट पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ऑस्ट्रेलिया। अगर हम कोयला उत्पादन की बात करते हैं तो पूरे विश्व में चाइना जो है वो कोयला उत्पादन में सबसे अग्रणी देश है। और अगर भारत में बात करते हैं तो भारत में उड़ीसा जो है वो कोयला उत्पादन में प्रथम नंबर पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है देशांतर रेखाओं के संबंध में कौन सही है? तो देखिए यह अक्षांश रेखाओं की समांतर होती है, यह सही नहीं है, यह गलत है। देशांतर रेखा जो होती है वो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा होती है। इनकी कुल संख्या 180 है, यह भी गलत है, इनकी कुल संख्या 360 है। देशांतर रेखा दूरी को प्रदर्शित करता है, यह भी गलत है। देशांतर जो है वो समय के मान को दर्शाता है। देशांतर के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है, ये सही है, क्योंकि दो देशांतरों के मध्य जो दूरी होती है वो विषुवत रेखा की तरफ बढ़ने पर क्या होती है, बढ़ती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है धूपगढ़ी चोटी किस श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है? तो धूपगढ़ जो चोटी है वो सतपुड़ा श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है जो पचमढ़ी में स्थित है। पचमढ़ी क्या है? पचमढ़ी एक हिल स्टेशन है जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। सतपुड़ा श्रेणी का जो विस्तार है ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र राज्य में है और इसके उत्तर में नर्मदा नदी और दक्षिण में ताप्ती नदी बहती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सतपुड़ा श्रेणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपने मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है? तो मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है हमारा कोसी नदी, जिसको कि बिहार का शोक भी कहा जाता है। कोसी नदी से एक चीज याद रखिएगा कि कोसी नदी पर कोसी परियोजना भी स्थित है और इस नदी का जो उद्गम है वो नेपाल में होता है और ये बिहार में फिर जाके गंगा से मिल जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कोसी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है किस मृदा प्रारूप में किस मृदा प्रारूप में लोहे के अतिरिक्त मात्रा होने के कारण अनुर्वरक हो जाती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी लेटेराइट मिट्टी में। ठीक है, लेटेराइट मिट्टी से एक चीज याद रखिएगा, इसमें आयरन और सिलिका की बहुलता पाई जाती है। अगर हम बात जलोढ़ मिट्टी की करते हैं तो जलोढ़ मिट्टी से याद रखिएगा इसमें पोटास की बहुलता पाई जाती है और रेगुर या काली मिट्टी, काली मिट्टी को ही रेगुर मिट्टी कहा जाता है। इसमें याद रखिएगा आयरन, चून, चूना, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम की बहुलता पाई जाती है। इससे एक चीज जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि काली मिट्टी का रंग काला क्यों होता है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है कि इसमें टिटेनिफेरस मैग्नेटाइट की उपस्थिति के कारण काली मिट्टी का रंग काला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है मिश्रित कृषि में सम्मिलित होता है। तो देखिए मिश्रित कृषि उसको बोलते हैं कि जिसमें फसलों के साथ साथ पशुपालन का भी कार्य किया जाता है ताकि जो किसान की आय है उसमें बढ़ोतरी हो। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फसलों के साथ पशुपालन भी करना। अगर हम बात देखिए कृषि की करते हैं तो कृषि से एक चीज याद रखिएगा, भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग इक्यावन परसेंट भाग पर कृषि किया जाता है, चार परसेंट भाग पर चारागाह है और इक्कीस परसेंट भूमि पर वन है और चौबीस परसेंट भूमि जो है वो बंजर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है भारत का सबसे पुराना तेल भंडार कहाँ स्थित है? तो भारत का जो सबसे पुराना तेल भंडार है वो असम के डिगबोई में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और ये क्या है? ब्रह्मपुत्र घाटी का तेल भंडार है। अगर हम अंकलेश्वर की बात करते हैं तो अंकलेश्वर कहाँ है? गुजरात में है। कोयली की बात करते हैं तो ये भी गुजरात में है और मुंबई हाई जो है ये महाराष्ट्र में स्थित है। असम से ये एक चीज़ याद रखिएगा, असम जो है वो प्राकृतिक गैस के उत्पादन में भी भारत में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जोवियन ग्रह नहीं है? जोवियन ग्रह को जनरली हम लोग बृहस्पति ग्रह के समान वाले ग्रह को हम लोग जोवियन ग्रह बोलते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शुक्र, ठीक है। देखिए बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून ये जो है ये बड़े, इन लोगों का जो ग्रह है इसका साइज क्या है, बड़ा है और इसी के कारण इसको बृहस्पति ग्रह के समान माना जाता है और जोवियन ग्रह कहा जाता है। लेकिन अगर दूसरे साइड अगर बात करते हैं तो बुध, शुक्र, मंगल और पृथ्वी को पार्थिव ग्रह कहा जाता है क्योंकि ये पृथ्वी के सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? तो विक्टोरिया जलप्रपात जो है वो जाम्बेजी नदी से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। विक्टोरिया जलप्रपात की जो ऊंचाई है वो 108 मीटर है और विक्टोरिया जलप्रपात जो है वो दक्षिण मध्य अफ्रीका में जाम्बिया यानी जिम्बाब्वे की सीमा पर जाम्बेजी नदी पर स्थित है। विक्टोरिया, अगर विक्टोरिया झील की बात करते हैं तो विक्टोरिया झील भी अफ्रीका महादेश में है जो युगांडा, तंजानिया, केन्या और मध्य केन्या के मध्य स्थित है और इसका उद्गम कहाँ होता है? नील नदी से इसका उद्गम होता है। लेकिन अगर विक्टोरिया द्वीप की बात करता है तो विक्टोरिया द्वीप कनाडा में स्थित है। तो ये तीनों चीज याद रखिएगा। कुछ और जलप्रपात जो हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे है एंजिल जलप्रपात जो कि कैरो नदी पर स्थित है, नियाग्रा जलप्रपात जो कि सेंट लॉरेंस नदी पर स्थित है और जोग जलप्रपात जो शरावती नदी पर स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 27। Question number 27 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित को, कौन सही सुमेलित को दर्शाता है। तो देखिए पहला है हमारा क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल कह रहा है मौसम संबंधी घटनाएं, तो ये गलत है। समताप मंडल तमताप, तापमान का क्रमशः कम होना, ये सही है। आयन मंडल नहीं सॉरी क्षोभ मंडल मौसम संबंधी घटना, ये सही है। समताप मंडल तापमान का क्रमशः कम होना, ये गलत है, क्योंकि समताप मंडल में तापमान का जो तापमान का जो क्रमशः कम हो कम होना होता है वो समताप मंडल में नहीं क्षोभ मंडल में होता है। तीसरा आयन मंडल बेतार संचार के लिए महत्वपूर्ण मंडल, ये भी सही है। और नेक्स्ट है बाह्य मंडल वायुमान के लिए उपयुक्त मंडल, ये गलत है, क्योंकि वायुमान के लिए जो आदर्श मंडल होता है वो होता है समताप मंडल। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कि एक और तीन सही है, दो और चार जो है वो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है कौन सी जनजाति उत्तरी ध्रुव क्षेत्र में चारों तरफ निवास करती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एस्किमो जनजाति जो है वो उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र के चारों तरफ निवास करती है। ये जनरली जो एस्किमो जनजाति है वो अलास्का, कनाडा, ग्रीनलैंड और नॉर्दर्न रसिया में निवास करती है। अगर हम बात मसाई जनजाति की करते हैं तो मसाई जनजाति पूर्वी अफ्रीका में निवास करती है और बुशमैन जनजाति की बात करते हैं तो ये कालाहारी मरुस्थल में हमें देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है महासागरीय धाराओं में निम्न में से कौन प्रभावित, महासागरीय धाराओं को निम्न में से कौन प्रभावित नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पृथ्वी का परिक्रमण। देखिए महासागरीय धाराओं की बात करते हैं तो पृथ्वी का घूर्णन, जल का घनत्व, वायु वायुदाब, हवाएं, तापमान में भिन्नता, बाष्पीकरण, वर्षा, ये सब महासागरीय धाराओं को प्रभावित करता है। लेकिन जो पृथ्वी की परिक्रमण गति होती है ये धाराओं को प्रभावित नहीं करती है। लेकिन एक चीज याद रखिएगा कि पृथ्वी की जो परिक्रमण गति होती है ये जलवायु को प्रभावित करती है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है अप्रैल 2020 में किस व्यक्ति को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त होता है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का आयुक्त जिसको बोला जाता है, उसी को कहा जाता है केंद्रीय सतर्कता आयुक्त। तो ये नियुक्त किया गया है किसको? संजय कोठारी को। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और इससे पहले ये जो संजय कोठारी थे ये हमारे माननीय राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के सचिव के तौर पर काम कर रहे थे। अगर हम बात केंद्रीय सतर्कता आयोग की करते हैं तो इसका गठन 11 फरवरी 1964 को हुआ था और किसके सिफारिश पर? संथानम समिति के सिफारिश पे इसका गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 31।
क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है किस राष्ट्रीय उद्यान में वन जीवों के लिए देश की पहली क्वारंटाइन सुविधा स्थापित की गई है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Jim Corbett national park. और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है कहाँ? उत्तराखंड में स्थित है। अगर हम बात काजीरंगा नेशनल पार्क की करते हैं तो काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम में स्थित है और ये एक सींग वाले गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। अगर हम सुंदरबन नेशनल पार्क की बात करते हैं तो ये वेस्ट बंगाल में स्थित है और भीतरकनिका नेशनल पार्क जो है वो उड़ीसा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है विश्व स्वास्थ्य दिवस 2020 का थीम क्या है? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस 2020 का जो थीम है वो है सपोर्ट नर्सेस एंड मिडवाइफ्स, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। स्वास्थ्य दिवस जो है वो हर एक साल 7 अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों 7 अप्रैल को मनाया जाता है? क्योंकि जो हमारा डब्ल्यू एच ओ है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 को ही किया गया था। अगर हम बात डब्ल्यू एच ओ की करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में और इसके जो हेड हैं वो हैं टेड्रोस अधानोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है हाल ही में मैटरहॉर्न पर्वत पर भारतीय ध्वज को प्रकाशित किया गया था, यह किस पर्वत की प्रसिद्ध चोटी है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये अल्पास पर्वत की एक चोटी है जिसकी हाइट है 14,690 फीट और ये है कहाँ? स्विट्जरलैंड में स्थित है। जनरली जो पहाड़ है उसको पहाड़ को पूरा तिरंगे के कलर में स्विट्जरलैंड के द्वारा कलर्ड कर दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Alps. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है महिलाओं को मास्क बनाने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु जीवन शक्ति योजना किस राज्य सरकार द्वारा जारी किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मध्य प्रदेश के द्वारा जारी किया गया है। देखिए मध्य प्रदेश से कुछ और योजना भी याद रखिएगा जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे कि है बंधन योजना, एक छात्र एक वृक्ष योजना। उत्तर प्रदेश की अगर बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश से याद रखिएगा कन्या सुमंगलम योजना, एक जिला एक उत्पाद योजना, दस्तक अभियान। आंध्र प्रदेश की अगर बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश से याद रखिएगा नवोदयम योजना, नाटू नेडू योजना। अगर हम बात पंजाब की करते हैं तो पंजाब से याद रखिएगा सरबत सेहत बीमा योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन नंबर 35 का है अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस जो है ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात 15 दिसंबर को करते हैं तो 15 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया जाता था, लेकिन अब जो है अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस वो 21 मई को मनाया जाता है। अगर हम बात 24 दिसंबर की करते हैं तो 24 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, और अगर 15 मार्च की बात करते हैं तो 15 मार्च को मनाया जाता है विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 कह रहा है देश के पहले ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो देश के पहले ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी की स्थापना किया गया है उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और कुशीनगर में ही बुद्ध की मृत्यु हुई थी, आप लोगों को याद ही होगा, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है इंडिया करप्शन सर्वे 2019 के अनुसार देश का सबसे भ्रष्ट राज्यों की सूची में प्रथम स्थान पर कौन है? तो देश के सबसे भ्रष्ट राज्यों की सूची में पहले नंबर पे है राजस्थान। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बिहार जो है वो दूसरे नंबर पर है और उत्तर प्रदेश जो है वो तीसरे नंबर पर है। ठीक है, और आ, सबसे अच्छा राज्य कौन है जहां मतलब सबसे अच्छा प्रदर्शन जिसका रहा है वो है केरला। ठीक है, ये जो प्रदर्शन है इंडिया करप्शन सर्वे है ये जारी किया जाता है लोकल सर्कल्स एक कंपनी है और एक कंपनी है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इंडिया, उसके द्वारा। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है हज प्रक्रिया को पूरी तरह से डिजिटल बनाने वाला विश्व का प्रथम देश कौन बना है? तो विश्व का प्रथम देश बना है भारत। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 किस देश में प्रस्तावित है? तो पुरुष हॉकी विश्व कप जो 2023 है ये 15वां एडिशन है हॉकी वर्ल्ड कप का और ये भारत में प्रस्तावित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इससे एक और चीज याद रखिएगा कि 2018 का पुरुष हॉकी विश्व कप कहाँ हुआ था? तो 2018 का जो पुरुष हॉकी विश्व कप था वो बेल्जियम जीता था नीदरलैंड को हराकर। अगर हम महिला विश्व हॉकी विश्व कप की बात करते हैं तो महिला हॉकी विश्व कप 2022 का जो आयोजन है वो स्पेन और नीदरलैंड में किया जाएगा और महिला हॉकी विश्व कप जो 2018 था ये भी नीदरलैंड जीता था आयरलैंड को हरा के। अगर हम बात पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 को करते हैं तो ये इंडिया में कहाँ होने वाला है? ये इंडिया में उड़ीसा में भुवनेश्वर और राउरकेला में होने वाला है। इसको लगाकर 2023 के वर्ल्ड कप को लगाकर भारत जो है वो चौथी बार हॉकी विश्व कप का आयोजन करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है दिसंबर 2019 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जल जीवन हरियाली मिशन की शुरुआत किस जिले से की थी? तो ये किया गया था पश्चिम चंपारण से। कहाँ? पश्चिम चंपारण का एक गांव है चंपापुर, वहीं से नीतीश कुमार के द्वारा ये किया गया था और इसके लिए चौबीस हजार करोड़ रुपए भी आवंटित किए गए हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पश्चिमी चंपारण, यानी option number C. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है ड्रीम्स ऑफ बिलियंस पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ड्रीम्स ऑफ बिलियंस जो पुस्तक है वो बोरिया मजुमदार और नलिन मेहता के द्वारा लिखी गई है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है मई 2020 में किस राज्य की प्रसिद्ध मूर्ति कला को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये उत्तर प्रदेश की एक प्रसिद्ध मूर्ति कला है जिसको हम लोग गोरखपुर टेराकोटा के नाम से जानते हैं, उसी को जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर प्रदेश। ठीक है, जीआई टैग की अगर बात करते हैं तो जीआई टैग से याद रखिएगा सबसे सबसे पहले जो जीआई टैग था वो 2004-5 में दार्जिलिंग की चाय को मिला था। जीआई टैग से एक और चीज़ याद रखिएगा कि इसका जो पंजीकरण है वो 10 वर्षों तक मान्य होता है। अगर हम बात उड़ीसा की करते हैं तो उड़ीसा से एक चीज़ याद रखिएगा कि आ, कंधमल कंधमाल हल्दी, हिमाचली काला जीरा, ये सब उड़ीसा का है जिसको जीआई टैग मिला हुआ है। अगर हम बात तमिलनाडु की करते हैं तो तमिलनाडु से याद रखिएगा डिंडीगुल ताला, तिरुभुवन सिल्क साड़ी, ये सब तमिलनाडु से मिला है। अगर हम बात बिहार की करते हैं तो बिहार से भी कुछ चीज़ें को नाम याद रखिएगा जिसको जीआई टैग मिला है। एक है जर्दालू आम, कतरनी चावल, शाही लीची, मधुबनी पेंटिंग, सिलाब खाजा, मखाना, ये सारे चीज़ जो बिहार के हैं जिनको भी जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है बजट 2020-21 के तहत केरोसिन तथा पेट्रोल की निर्भरता को दूर करने के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो वो कार्यक्रम का नाम है कुसुम योजना। कुसुम क्या है? KUSUM, जिसका फुल फॉर्म है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान क्या रहा है? तो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2020 में भारत का जो स्थान है वो रहा है 74 और 2019 में था 76। ठीक है, और प्रथम स्थान किसको मिला है? प्रथम स्थान मिला है स्वीडन को। देखिए रैंकिंग से आप लोगों को तीन चीज याद रखना होगा, एक भारत का स्थान, एक उसमें नंबर वन पे कौन है और एक उसका जारी करता कौन है। तो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजैक्शन इंडेक्स का जो जारी करता है वो है WEF यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। अगर हम बात वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की करते हैं तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो है स्विट्जरलैंड में और इसको फाउंड किया गया था जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है रणजी ट्रॉफी 2020 का विजेता कौन रहा? ये जो रणजी ट्रॉफी 2020 था ये अपने रणजी ट्रॉफी का छियासीवा एटी सिक्स सेशन था और इसका विजेता कौन रहा है? सौराष्ट्र रहा है, जो कि 70 वर्षों में पहली बार ये ट्रॉफी जीता है। और उप विजेता कौन था? बंगाल जो था वो उप विजेता था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है किस अंतरिक्ष एजेंसी ने मई 2020 में पहली बार अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन भेजने का लक्ष्य रखा था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्पेसएक्स। स्पेसएक्स है क्या? स्पेसएक्स एक अमेरिका की एक निजी स्पेस एजेंसी है जिसकी स्थापना 2002 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। ठीक है, अगर हम बात नासा की करते हैं तो नासा यूएस का स्पेस एजेंसी है, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में और इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन में। अगर हम बात इसरो की करते हैं तो ये हमारे प्यारा भारत का स्पेस एजेंसी है, इसकी स्थापना किया गया है 1969 में और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। अगर हम जाक्सा की बात करते हैं तो ये जापान का स्पेस एजेंसी है, इसका स्थापना किया गया था 2003 में और इसका हेडक्वार्टर है टोक्यो में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर द्वारा गठित राष्ट्रीय कार्यबल द्वारा कोरोना वायरस के लिए दवा की कौन सी दवा की सिफारिश की गई है? तो वो दवा का नाम है हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात आईसीएमआर की करते हैं तो आईसीएमआर से याद रखिएगा इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और इसका जो गठन हुआ था वो हुआ था 1911 ईस्वी में। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 48।
क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है मार्च 2020 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस पूर्व न्यायाधीश को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नहीं सॉरी सी, रंजन गोगोई को किया है। ठीक है, रंजन गोगोई जो थे वो हमारे 46 चीफ जस्टिस थे। ठीक है, और अभी कौन है? अभी है फोर्टी सेवेंथ, जिनका नाम है शरद अरविंद बोबड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है भारत का पहला पैदल सेना संग्रहालय कहाँ खोला जाएगा? तो भारत का जो पहला पैदल सेना संग्रहालय है वो इंदौर के महू में खोला जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इसमें इन्फेंट्री के सत्रह सौ सैंतालीस से लेके 2020 तक के गौरवशाली इतिहास, सौर वीर सैनिकों के बलिदान की थ्री डी प्रिंटर और हाथों से बने इंसान की तरह हूबहू दिखने वाले स्टैचू, ये सब उसके फोटो गैलरी में संजोया जाता है, संजोया जाएगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने किस शहर को उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की घोषणा की है? तो देखिए उत्तराखंड की अगर विंटर कैपिटल की बात करते हैं तो विंटर कैपिटल तो है देहरादून, लेकिन अगर ग्रीष्म राजधानी की बात करते हैं तो ग्रीष्म राजधानी बनाया है गैरसैंण को। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, उत्तराखंड से याद रखिएगा, उत्तराखंड का जो गठन है वो है 9 नवंबर 2020 को हुआ था। अगर हम बात उत्तराखंड की करते हैं तो उत्तराखंड के सीएम का नाम है त्रिवेंद्र सिंह रावत और उत्तराखंड के अभी तत्कालीन गवर्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि प्रकाश है, तो प्रकाश क्या है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सही। क्यों? क्योंकि एक विद्युत चुंबकीय तरंग भी है, एक कण प्रकृति भी है और एक ऊर्जा का एक रूप भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो बायोगैस संयंत्र में क्या होता है? देखिए किण्वन होता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आने पर परमाणु के आकार। तो देखिए वर्ग में जब ऊपर से नीचे जाने पर जो परमाणु संख्या होती है वो बढ़ती है, तो इसलिए परमाणु का जो आकार होगा वो ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ता है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात पीरियोडिक टेबल की करते हैं तो पीरियोडिक टेबल में अठारह वर्ग यानी ग्रुप होते हैं और सात आवर्त यानी पीरियड्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है वायुमंडल में प्रकाश का विसरण का कारण क्या है? तो वायुमंडल में प्रकाश का विसरण का जो कारण है वो वायुमंडल में उपस्थित धूल कण है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है? तो किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या जो होगा वो होता है जीरो, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? तो सर्प विषरोधी सुई जो है वो आ, किसका स्वर्ण यौगिक है, मतलब एयू का यौगिक है जिसको हम लोग बोलते हैं auric chloride. Question number 57 कह रहा है दाब का बीमीय सूत्र क्या है? तो देखिए दाब बराबर होता क्या है? दाब बराबर होता है बल अपॉन में क्षेत्रफल।
और बल को हम लोग क्या लिख सकते हैं, द्रव्यमान इंटू में त्वरण और इंटू में क्षेत्रफल। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है जैव सेल क्या है? तो जैव सेल किसको बोला जाता है? कोयला को बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है याददाश्त का संबंध मस्तिष्क के निम्न में से किस भाग से है? तो याददाश्त का जो संबंध है वो सेरेब्रम से है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। सेरेब्रम से याद रखिएगा ये मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग होता है और ये बुद्धिमत्ता, इच्छा शक्ति, चिंतन, ये सब का केंद्र भी यही होता है। ठीक है, अगर हम बात हाइपोथैलेमस की करते हैं तो हाइपोथैलेमस से याद रखिएगा यह भूख, प्यास, प्यार, घृणा, ये सारा का केंद्र हाइपोथैलेमस को कहा जाता है। अगर हम बात सेरेबेलम की करते हैं तो सेरेबेलम जो होता है ये शरीर का संतुलन बनाए रखता है और स्पाइनल कॉर्ड की बात करते हैं तो ये प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण और समन्वय करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताएं जो एक पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप की जैसी अन्य विशेषताएं होती है। तो इसको बोला जाता है आर्कियो, ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, आर्कियोप्टेरिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा होता है? तो मानव शरीर में जो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है वो पाया जाता है O2। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। O2 लगभग पैंसठ परसेंट पाया जाता है। अगर हम कार्बन की बात करते हैं तो ये अठारह परसेंट पाया जाता है और H2 जो है वो दस परसेंट के आसपास पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करने के लिए हम लोग वोल्ट मीटर का यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। पोटेंशियल वोल्ट मीटर जो होता है वो एक उच्च प्रतिरोध वाला धारा मापी है और इसका प्रयोग जो है वो परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किया जाता है। अगर हम बात एमीटर की करते हैं तो एमीटर जो होता है इसका यूज करंट नाप, कोई भी सर्किट में कितना करंट है उसको मेजर करने के लिए एमीटर का यूज किया जाता है। एक चीज़ और याद रखिएगा वोल्ट मीटर से कि एक आदर्श जो वोल्ट मीटर है उसका जो प्रतिरोध होता है वो अनंत होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 सुमेलित करने के लिए कह रहा है तो इलेक्ट्रॉन जो होगा वो जे जे थॉम्सन के साथ मैच करेगा। प्रोटॉन की अगर बात करते हैं तो वो गोल्डस्टीन के साथ मैच करेगा। न्यूट्रॉन की अगर न्यूट्रॉन की अगर बात करते हैं तो न्यूट्रॉन जो है वो चैडविक के साथ मैच करेगा और पॉजिट्रॉन जो है वो एंडरसन के साथ मैच करेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है K two C R two O seven में क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है? तो देखिए क्रोमियम की इसमें ऑक्सीकरण संख्या निकाल लीजिएगा तो आप आएगा 6। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है जंतुओं तथा पादपों के मृत, मृत अवशेषों का सड़ने या गलने में क्या होता है? तो देखिए पहला तो सड़ना और गलना जो है वो एक रासायनिक परिवर्तन है तो बी तो होगा ही, और साथ ही साथ उसमें किण्वन भी होता है तो ऑप्शन नंबर सी भी होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, बी और सी दोनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन अनुवांशिक रोग नहीं है? तो देखिए थैलोसीमिया अनुवांशिक रोग है, बंधानता अनुवांशिक रोग है, हीमोफीलिया भी अनुवांशिक रोग है, लेकिन ल्यूकेमिया जो है वो अनुवांशिक रोग नहीं है, ये एक ब्लड से संबंधित कैंसर है। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है किस अधिनियम द्वारा सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीयों, ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों के लिए पृथक निर्वाचन के सिद्धांत को विस्तारित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के तहत। ठीक है, लेकिन एक चीज याद रखिएगा कि प्रथम बार पृथक निर्वाचन मंडल का जो प्रावधान था वो भारत परिषद अधिनियम 1909 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो आपातकाल आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का जो निलंबन है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, लेकिन अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है प्राकलन समिति में सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो प्राकलन समिति में सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो एक वर्षों के लिए होता है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इसमें जो कार्यकाल होता है वो प्रत्येक वर्ष मई में कार्यकाल प्रारंभ होता है और अगले वर्ष 30 अप्रैल को समाप्त हो जाता है। प्राकलन समिति से याद रखिएगा यह सबसे बड़ी संसदीय समिति है जिसमें सदस्यों की संख्या 30 होती है और ये तीसों सदस्य लोकसभा के होते हैं और इसमें राज्यसभा का कोई भी सदस्य प्रतिनिधित्व नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है निम्नलिखित में से किसके अनुमोदन से भारत की संचित निधि से पैसा निकाला जा सकता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारत की संसद के अनुमोदन से। ठीक है, देखिए भारत की अगर संचित निधि की बात करते हैं तो भारत का जो संचित निधि है इसी से भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक, ये सब के जितने भी वेतन भत्ते हैं वो इसी पे भारित होते हैं। संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में संचित निधि का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इंग्लैंड के संविधान से। अगर हम बात अमेरिका के संविधान से करते हैं तो अमेरिका से लिया गया है मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, वित्तीय आपात। अगर हम बात जापान के संविधान की करते हैं तो जापान के संविधान से लिया गया है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है वो जापान के संविधान से लिया गया है। अगर हम बात जर्मनी के संविधान से करते हैं तो जर्मनी से आपातकाल के परिवर्तन के द्वारा दौरान जो राष्ट्रपति के मौलिक अधिकार संबंधित शक्तियां हैं ये जर्मनी के संविधान से लिया गया है। और अगर और अगर हम ब्रिटेन के संविधान की बात करते हैं तो ब्रिटेन के संविधान से सॉरी ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है संसदीय शासन व्यवस्था, एकल नागरिकता, ये सब ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है संविधान संशोधन प्रक्रिया संविधान के किस भाग में उल्लेख किया गया है? तो संविधान संशोधन प्रक्रिया यानी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ और भाग 20। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। संशोधन के लिए तीन विधियों को अपनाया गया है।
पहला है साधारण विधि द्वारा, दूसरा है विशेष बहुमत द्वारा संशोधन और तीसरा है संसद के विशेष बहुमत एवं राज्य विधानमंडलों की स्वीकृति से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है सूची एक को सूची दो के साथ मिलान कीजिए। तो देखिए भाषाओं का उल्लेख जो है वो आठवीं अनुसूची में है, ये इसके साथ मैच करेगा। दल बदल की अगर बात करते हैं तो ये दसवीं अनुसूची में है, ये इसके साथ मैच करेगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन की अगर बात करते हैं तो ये ग्यारहवां ग्यारहवीं अनुसूची में है और भूमि सुधार एवं अधिग्रहण संबंधी अधिनियम नौवीं अनुसूची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है 1833 के चार्टर अधिनियम के अंतर्गत प्रथम विधि आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Lord Macaulay. 1833 के चार्टर अधिनियम से और चीज भी याद रखिएगा, इसी के द्वारा कंपनी के व्यापारिक अधिकार जो थे वो पूर्णतः समाप्त कर दिए गए थे। बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है संविधान की प्रस्तावना दीर्घकालीन सपनों का विचार है, निम्न में से यह किसका कथन है? तो यह कथन है अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर का। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। प्रस्तावना से याद रखिएगा, प्रस्तावना को ही संविधान की कुंजी कहा जाता है और इसमें अभी तक एक बार संविधान संशोधन संशोधन हुआ है, जो हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, और हमारे प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़ा गया था, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है संवैधानिक उपचारों के अधिकार को किसने संविधान की आत्मा कहा है? तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद 32 में। और इसी के तहत जो सर्वोच्च न्यायालय है वो पांच तरह की रीट जारी कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कितनी बार बिहार में स्वतंत्रता के उपरांत राष्ट्रपति शासन लगाया गया है? तो बिहार में अभी तक आठ बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। राष्ट्रपति शासन की बात करते हैं तो ये है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में, और ये जो राष्ट्रपति शासन है वो बिहार में सबसे पहली बार उन्नीस सौ अड़सठ में लगाया गया था और अंतिम बार दो हज़ार पाँच में लगा है। लेकिन अगर पूरे ऑल ओवर इंडिया की बात करते हैं तो सबसे पहले ये बीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को पंजाब में लगाया गया था। और अगर सर्वाधिक समय तक पूछे तो सर्वाधिक समय तक जम्मू एंड कश्मीर में लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है भारत पर हुनों का प्रथम हमला किस शासक के समय हुआ था? तो भारत पर हुनों का जो प्रथम आक्रमण था ये हुआ था स्कंदगुप्त के समय। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। स्कंदगुप्त से एक चीज याद रखिएगा, स्कंदगुप्त ने ही गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया था। ठीक है, स्कंदगुप्त से एक और चीज याद रखिएगा, इसने पंडदर्द को सौराष्ट्र का गवर्नर नियुक्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के अनुसार भारत का विस्तार किस ओर हुआ है? तो महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के अनुसार भारत का विस्तार जो है वो उत्तर की दिशा में हुआ है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो ऐहोल अभिलेख जो है वो पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है और इसी अभिलेख में हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच युद्ध का पता चलता है, ठीक है, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय जो था वो हर्षवर्धन को हराकर परमेश्वर की उपाधि धारण किया था, ठीक है। और इस अभिलेख की रचयिता कौन है? इस अभिलेख के रचयिता हैं रवि कृति। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पुलकेशिन द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है सतमेव जयते किस उपनिषद से संग्रहित है? तो यह है मुंडक उपनिषद से। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृत्त है, इसका किस शाखा से ये संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये महायान से संबंधित है। देखिए चतुर्थ बौद्ध संगति आप लोगों को याद होगा जो कि कुंडलवन में हुआ था और इसी कुंडलवन में चतुर्थ बौद्ध संगति के बाद जो हमारा बौद्ध धर्म था वो दो वर्ग हीना हीनयान और महायान में विभाजित हो गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A Mahayana. Next question है क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? तो अकबर द्वारा जो उपासना भवन बनाया गया था उसको बोला जाता था इबादत खाना। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इबादत खाना की स्थापना की गई थी 1575 में, लेकिन इबादत खाना में सभी धर्मों के लोगों के जाने की अनुमति मिली थी 1578 में। अकबर से कुछ और चीज़ याद रखिएगा, जैसे उन्होंने पंद्रह में दास प्रथा का अंत किया था, पंद्रह में तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया था, पंद्रह में जजिया कर समाप्त किया था और पंद्रह में दीन इलाही की स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो ये अकबर के शासनकाल में विख्यात थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अकबर से एक चीज और याद रखिएगा कि अकबर के दरबार में नौ रत्न भी रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है यदि ब्याज का भुगतान राजकोषीय घाटों घाटों से घटाया जाता है तो शेष राशि किसके बराबर होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्राथमिक घाटा के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है कि सेवाओं पर कर लगाने की सिफारिश सर्वप्रथम किस समिति ने की थी? तो सेवाओं पर कर लगाने की जो सिफारिश है वो सर्वप्रथम चेलैया समिति के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और भारत में सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे फाइनेंशियल ईयर में तीन सेवाओं पे टेलीफोन, बीमा और शेयर बाजार पर सेवा कर लगाया गया था। अगर हम बात केलकर समिति की करते हैं तो केलकर समिति जो था वो प्रत्यक्ष कर ढांचे सरलीकरण एवं सुधार के लिए सुझाव देने हेतु किया गया था। आबिद हुसैन समिति जो है वो लघु उद्योग से संबंधित है और एल के झा जो समिति है वो अप्रत्यक्ष कर प्रणाली में सुधार के संबंध में संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है निम्न में से कौन सी क्रांति प्याज, औषधि और झींगा उत्पादन से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, pink revolution, गुलाबी क्रांति। अगर हम बात लाल क्रांति की करते हैं तो लाल क्रांति टमाटर से संबंधित है, नीली क्रांति मत्स्य पालन से और गोल्डन क्रांति बागवानी से संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है निम्नलिखित में से किन दो संस्थाओं को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है? तो ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है आईएमएफ और विश्व बैंक को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आईएमएफ और विश्व बैंक की स्थापना 1945 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के आधार पर किया गया था, जो 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन आयोजित किया गया था और इसीलिए इन दोनों संगठनों को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के रूप में जाना जाता है। अगर हम बात आईएमएफ की करते हैं तो आईएमएफ से याद रखिएगा इसका जो हेडक्वार्टर है ये वाशिंगटन में है और इसके जो तत्कालीन मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उनका नाम है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। अगर हम बात वर्ल्ड बैंक की करते हैं यानी विश्व बैंक की करते हैं तो इसका भी हेडक्वार्टर वाशिंगटन में है और इसके प्रेसिडेंट का नाम है डेविड मालपास और इनके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो हैं अंशुला कांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को और इसका निजीकरण किया कर दिया गया, मतलब राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम आरबीआई की बात करते हैं तो आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई और अभी इसके गवर्नर का नाम है शक्तिकांत दास, जो कि आरबीआई के पच्चीसवें गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 हमारा कह रहा है कि यदि राजस्व घाटे में से उन अनुदानों या व्ययों को निकाल दिया जाए जो प्रभाव में पूंजी सृजन से संबंधित है तो कौन सा घाटा प्राप्त होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रभावी राजस्व घाटा। क्यों? प्रभावी राजस्व घाटा इज इक्वल टू क्या होता है? राजस्व घाटा माइनस पूंजी संपत्ति सृजन से संबंधित अनुदान। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो स्पेन बुल फाइटिंग सुमेलित है, अमेरिका बेसबॉल सुमेलित है, कनाडा आइस हॉकी सुमेलित है, भूटबॉल भूटान फुटबॉल सुमेलित नहीं है क्योंकि भूटान का क्या होगा? तीरंदाजी। फुटबॉल किसका? फुटबॉल है ब्राजील का, फ्रांस का, ये सारे का है फुटबॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है भारत में आयकर क्या है? आयकर क्या है? आयकर जो है वो एक प्रत्यक्ष कर है। प्रत्यक्ष कर किसको बोला जाता है? एक ऐसा कर जिसमें कर का जो वास्तविक भार है उसी निकाय पर पड़ता है जिससे उसकी वसूली की जाती है। और साथ ही साथ ये प्रगतिशील भी कर है क्योंकि जैसे जैसे किसी की आय में वृद्धि होती है हमारी गवर्नमेंट उस पर कर का जो भार है वो बढ़ा जा बढ़ाते जाता है, मतलब टैक्स उस पर ज़्यादा इंपोज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रत्यक्ष और प्रगतिशील। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान। तो राष्ट्रीय आय में जो कृषि का योगदान है वो क्या हो रहा है? गिर रहा है, मतलब घट रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और जबकि सेवा क्षेत्र का योगदान जो है वो बढ़ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम केरल की बात करते हैं तो केरल से याद रखिएगा कथकली। अगर हम बात कर्नाटक की करते हैं तो कर्नाटक से याद रखिएगा यक्षगान, कुनीता, करगा। उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा से याद रखिएगा उड़ीसी, सबारी, मुनरी, ये सब उड़ीसा की प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 95। क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है हरमनप्रीत कौर का संबंध किस खेल से है? तो हरमनप्रीत कौर का संबंध जो है वो क्रिकेट से है, ये एक महिला क्रिकेट खिलाड़ी हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। हरमनप्रीत कौर से याद रखिएगा, इनको 2017 में अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। ये पंजाब से बिलोंग करते हैं और इनसे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, ये मेल और फीमेल मतलब दोनों में मिला के ये पहली क्रिकेटर हैं जिसने टी ट्वेंटी मैचेज में 100 ओडीआई खेली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 96। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार वन क्षेत्र में वृद्धि करने वाले शीर्ष राज्य क्रम से हैं। तो देखिए सबसे ज़्यादा अगर वन पूछे तब हो जाएगा आंसर मध्य प्रदेश, सबसे ज़्यादा वनावरण प्रतिशत पूछे तब आंसर हो जाएगा मिजोरम, और वन क्षेत्र में वृद्धि करने वाला सबसे राज बड़ा राज्य पूछे तब हो जाएगा कर्नाटक, दूसरे नंबर पर आंध्र प्रदेश और तीसरे नंबर पर केरल। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Karnataka, Andhra Pradesh और केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 97। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय पुरुष हॉकी मैच में एम्पायरिंग करने वाली विश्व की पहली महिला कौन बन गई है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Elsa Newman, जो कि अंतर्राष्ट्रीय पुरुष हॉकी मैच में एम्पायरिंग करने वाली पहली महिला बन गई हैं। ठीक है, एक और नाम याद रखिएगा क्लेयर पोलोसॉक। ये क्लेयर पोलोसॉक जो है ये पुरुषों के वनडे मैच में एम्पायरिंग करने वाली प्रथम महिला बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 98। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है बजट 2020-21 में किसानों के जल्दी खराब होने वाले सामानों को बचाने के लिए किस परिवहन की शुरुआत की गई है? तो किसका किया गया है? किसान रेल नामक एक तेज परिवहन की शुरुआत की गई है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है नागरिकता संशोधन विधेयक कितने समुदायों को नागरिकता देगा? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छह समुदाय को। ठीक है, हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी और ईसाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 100। क्वेश्चन नंबर 100 कह रहा है निम्नलिखित युद्ध अभ्यास में से कौन सुमेलित नहीं है? तो मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका सुमेलित है, इंद्र भारत और रूस सुमेलित है, मिनमैक्स भारत और म्यांमार ये गलत है, ये भारत और जापान के बीच नौसेना अभ्यास है जो अभी रिसेंटली 2019 में इसका आयोजन कोची में किया गया था। जिमेक्स ये भारत और जापान ये सुमेलित है। कुछ और भी युद्ध अभ्यास के नाम जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, जैसे कि संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच, हैंड इन हैंड इंडिया और चाइना के बीच, समुद्र शक्ति इंडिया इंडोनेशिया के बीच, शक्ति इंडिया और फ्रांस के बीच, ब्रज प्रहार इंडिया और अमेरिका के बीच। तो ये सारे कुछ युद्धाभ्यास हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते थे। तो ये था आज का हमारा Bihar daroga pre और बिहार ईएसआई के लिए प्रथम प्री एग्जाम के लिए पहला सेट। आप लोगों को ये सेट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप लोगों का स्कोर कितना आ रहा है ये जरूर बताइएगा। कल से आप लोगों को डेली सेट मॉर्निंग में सुबह आठ बजे मिल जाएगा और अल्टरनेट बेस पे आप लोगों को सेट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, एक दिन Bihar daroga pre का और एक दिन Bihar daroga मेंस का। Thanks for watching.